अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हतफ और मैं करती हूं अपनी स्टूडेंट से प्यार। आज की वीडियो में मैंने अपनी स्टूडेंट्स को मैजिकल Facial के बारे में बताया और उनको समझाया कि मैंने Open Pores वाली स्किन के लिए पॉलिशर कैसे बनाया, फेस के Small Bumps को कैसे बिठाया, एंटी एजिंग मसाज सिखाया और मॉडल के रिंकल्ड फेस को 10 इयर्स यंग बनाया और साथ ही साथ रमज़ान स्पेशल डिस्काउंट भी दिलवाया। इस Facial किट के मैजिकल रिजल्ट्स के बारे में बताया और Facial किट को इंट्रोड्यूस करवाया। तो जनाब बहुत हो गया जी इंट्रोडक्शन हम आवाज़ अल्फाज में। अब आ जाते हैं जी अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। आप लोगों को मैंने सब कुछ बता दिया कि इस वीडियो में हमने क्या क्या करना है। तो यहाँ पे जो Facial किट मैं यूज़ कर रही हूँ ये Facial किट है जनाब goldnglow की herbalfacial किट, जो कि आप लोगों को बिग डिस्काउंट पे मिल रही है। रमज़ान स्पेशल डिस्काउंट लेना मत भूलिएगा, नंबर्स मैंने मेंशन कर दिए हैं। इस Facial किट के मैजिकल रिजल्ट्स आप लोगों ने लाइव देखने हैं और आपने Open Pores वाली स्किन को, सेंसिटिव स्किन को कैसे ट्रीट करना है ये भी आप लोगों ने देखना है। अच्छा जी, पॉलिशर में आप लोगों ने कौन सा एक मैजिकल इंग्रेडिएंट डालना है ये मैं अभी आप लोगों को बताने लगी हूँ। तो हमने लिया जी इनका ब्लॉन्डर पाउडर 1 टीस्पून, 20 वॉल्यूम इसमें 2 टीस्पून ऐड करेंगे और साथ हमने इसमें ऐड करना है इनका पॉलिशर मसाज। पॉलिशर जो मसाज क्रीम है ना, ये ही इस Facial की एक बहुत ज़बरदस्त और कमाल की प्रोडक्ट है जो कि इस Facial के रिज़ल्ट्स को चार चांद लगा देती है। हमने इन तीनों चीज़ों को बहुत अच्छे तरीके से मिक्स करवाया और आपको मॉडल का फेस दिखाया। मॉडल के फेस पे बहुत सारे Small Bumps नज़र आ रहे हैं आपको और जनाब यहाँ पे आप लोगों को Dark Patches भी नज़र आ रहे हैं, Small Bumps हैं, Open Pores आपको बहुत ज़्यादा दिख रहे हैं। Open Pores वाली स्किन को आपने कैसे ट्रीट करना है ये भी अभी आप लोगों को बताती हूँ। Dark circles, dark spots, open pores, small bumps, ये पॉलिशर ही आप देखें कि एकदम से स्किन को नीट कर देगा। इस पॉलिशर को बनाने के लिए मैंने 3 इंग्रेडिएंट यूज़ किए हैं। 15 मिनट के लिए मॉडल के फेस पे लगाया और ये रिज़ल्ट पाया। तो आप ये देखें कि सिर्फ पॉलिशर के साथ ही फेस बहुत ज़्यादा नीट क्लीन हो गया। लेकिन जैसे जैसे मैं स्टेप्स करती जाऊंगी ना तो ये Dark Patches, डार्क स्पॉट्स और ये जो Small Bumps है ना ये बैठते जाएंगे। अच्छा, क्लींजिंग आपने बहुत अच्छी करनी है। Open Pores वाली स्किन पे आपने क्लींजिंग ज़्यादा टाइम के लिए करनी है। क्लींजिंग कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं देगी आपकी स्किन पे, लेकिन क्लींज आपने इसलिए अच्छा करना है क्योंकि पोर्स ओपन है, डस्ट जो है वो पोर्स के अंदर अच्छे तरीके से पेनिट्रेट हुई हुई है, उसको हम अच्छे तरीके से रिमूव करेंगे, तमाम इम्प्योरिटीज़ को क्लीन करेंगे और हमने तकरीबन 5 टू 7 मिनट क्लींजिंग करनी है। सॉफ्ट हैंड्स के साथ करनी है, हाथ को उठाए बगैर करनी है। ये प्रॉपर एक क्लास है जिसमें आप लोग प्रॉपरली सीख रहे हैं कि आपने sensitive, open pore, small bumps और जनाब Dark Patches वाली स्किन पे Facial कैसे करना है, ठीक है ना। तो क्लींजिंग जो है मैंने आपको पहली टिप बता दी कि अब आपने क्लींजिंग जो है वो बड़े अच्छे तरीके से करनी है। पॉलिशर पहले लगाया था ताकि आप लोगों को इस Facial के पॉलिशर का रिजल्ट पता चल जाए, जो कि है जी goldnglow का herbalfacial। और आप ये देखें herbalfacial ने दो स्टेप में कितना कमाल किया है मॉडल की स्किन पे। अब ये जी बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, यहाँ पे जी मैं रोज़ वाटर का स्प्रे कर रही हूँ। क्लिनजिंग करके मैंने पोर्स नीट क्लीन कर दिए हैं और रोज़ वाटर का स्प्रे एज अ टोनर मैंने यूज़ किया है, जिससे पोर्स आपके श्रिंक हो जाएंगे। अब हर्बल पॉलिशर जो कि इनकी मसाज क्रीम है और हर्बल स्क्रब दोनों को इक्वल क्वांटिटी में मिक्स करके हम यूज़ करेंगे। Open Pores वाली स्किन पे ज़्यादा मसाज हमने नहीं करने होते और Open Pores वाली स्किन पे टोनर यूज़ करना बहुत ज़रूरी है। कोई भी टोनर ले लें या फिर रोज़ वाटर का स्प्रे करके वन मिनट के लिए छोड़ दें ताकि पोर्स अच्छे तरीके से श्रिंक हो जाएं और उसके बाद आपने ये मसाज करना है। दोनों क्रीम्स को इसलिए मिक्स किया है ताकि बार बार क्रीम्स लेके और स्किन को साफ़ ना किया जाए। दो स्टेप्स मैंने अव्वल तो ये जो पॉलिशर है ना इनका मसाज वाला, इसको आप किसी भी स्टेप में ऐड करें बड़े अच्छे रिजल्ट दे जाता है। तो स्क्रब और पॉलिशर मैंने मिक्स कर लिया, तो आप ये देखें कि जो रिज़ल्ट्स हैं वो आप लोगों को डबल मिल जाएंगे। अब इस पॉलिशर को मैंने मसाज क्रीम में भी ऐड करना है, तो ये भी एक मसाज हो जाएगा, ठीक है ना। मसाज क्रीम और पॉलिशर को इक्वल क्वांटिटी में मैंने मिक्स किया। आप ये देखें कि पॉलिशर में भी ऐड किया मैंने, मैंने मसाज क्रीम में भी ऐड किया और स्क्रब में भी ऐड किया। ये एक हैक समझ लें Facial का कि इससे आप रिजल्ट्स जो हैं वो ज़्यादा अच्छे ले लेते हैं। सेंसिटिव स्किन है, बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेटेड स्किन है, Small Bumps बहुत ज़्यादा हैं। ये जो पॉलिशर है ना इनका मसाज वाला, यही Small Bumps को आपके बिठाएगा और आप देखेंगे कि एंड पे Small Bumps बिल्कुल हाइड हो जाएंगे। अब जी हम आ गए मसाज की तरफ। मसाज को आपने गौर से देखना है। यहाँ पे जी हमारे जहाँ पे रिंकल्स आते हैं हमने वहाँ पे भी मसाज करना है। आपने हाथ उठाए बगैर पहले सीजर स्टेप करना है, फिर अपर लिप्स पे आ जाना है, नोज़ पे आ जाना है, चीक्स पे आ जाना है, फोरहेड पे आ जाना है। और आज आप लोगों को मैं Pressure Points के बारे में भी बताऊंगी जो कि आपकी स्किन पे ग्लो को प्रमोट करते हैं, आपकी ब्लड सर्कुलेशन को अच्छा करते हैं। अच्छा जी, चलें पहले आई को लिफ्टिंग मसाज दे देते हैं, जो कि एट का हिस्सा मैं आप लोगों को बार बार बताती हूँ कि आपने इस तरीके से पहले आपने क्लॉकवाइज और फिर एंटी क्लॉकवाइज करना होता है। दोनों आइज़ जो हैं वो इस मसाज से लिफ्ट हो जाती हैं। फिर यहाँ पे जहाँ पे हमें रिंकल्स आते हैं उस एरिया पे आपने एट का ये जो डिजिट है वो बनाना है और आप चाहें तो आप इसको हल्का हल्का सा ऐसे भी फिंगर्स के साथ माइल्ड कर सकते हैं, ठीक है ना। इससे ये होता है कि ये वाले एरिया पे भी रिंकल्स जो हैं वो कंट्रोल हो जाते हैं। अब ये प्रेशर पॉइंट है हमारा, यहाँ से स्किन को खींचा और इधर आपने ला के प्रेस कर देना है। और प्रेशर जब आप इधर देते हैं अपने मसाज में तो आपकी ब्लड सर्कुलेशन जो है वो बड़ी अच्छी हो जाती है, जिससे आपकी स्किन पे ग्लो आता है, ठीक है ना। आपने सारा मसाज जो है वो आउटवर्ड करना है, इनसाइड नहीं करना है। माथे से आप देखें कि मैं स्किन को ऊपर लिफ्ट कर रही हूँ, फेस से मैं आउटसाइड पे ही सारा मसाज जो है वो लिफ्टिंग वाले इफेक्ट में कर रही हूँ। और फिर उसके बाद आपने ये जो हमारे रिंकल्स पड़ते हैं ना लिप्स के अराउंड, यहाँ पे भी स्किन को माइल्ड करके वहाँ से स्किन को खींचना है और आपने ऊपर ले जाके प्रेस कर देना है यहाँ पे। ये हमारा जी यहाँ से आप स्टार्ट करते हैं। अच्छा, सेवन Pressure Points हैं जो कि मैं अभी आप लोगों को बताती हूँ। One two three four five six and seven, ठीक है। और एट अगर आप करना चाहें तो हेड के आपके सेंटर में एट्थ Pressure Point होता है, ठीक है ना। और फिर आपने स्किन को लिफ्टिंग इफ़ेक्ट देना है, जो कि आप लोगों को मैं बार बार बताती हूँ। मसाज में आपने पानी यूज़ नहीं करना। अगर आपको लगता है कि आपकी प्रोडक्ट जो है वो ख़त्म हो रही है और आपके हैंड्स जो हैं वो ईज़िली स्लिप नहीं हो रहे, तो आपने प्रोडक्ट और लेनी है, ठीक है ना। अच्छा, इस Facial की क्वालिटी ये है कि आपकी स्किन को ऑयली बिल्कुल नहीं करेगा। समर स्पेशल Facial भी अगर इसको कहें तो मैं कहती हूँ कि ज़बरदस्त और कमाल का ये Facial है। टीनेजर्स भी इसको यूज़ कर सकते हैं, इसके रिजल्ट्स इतने अच्छे हैं और ये बिल्कुल भी हार्मफुल नहीं है आपकी स्किन के लिए, कोई रैशेज़ नहीं करता अगर आपकी सेंसिटिव स्किन भी है तो, ठीक है ना। मॉडल जो है ना वो बड़ा अच्छा फील कर रही है, स्किन उनकी बड़ी अच्छी सी लिफ्ट हो रही है। और लिफ्टिंग इफेक्ट आपने लेना है ना तो आप ड्यूरिंग Facial ही जब एक साइड पे मसाज करते जाएंगे ना तो दूसरी साइड आप लोगों को ऐसे लगेगी जैसे ढलकी हुई है और ये वाली साइड लिफ्ट हो गई है। जिस तरह से मैं चीक्स को टाइट करने के लिए मसाज करती हूँ इस तरीके से। अब इस साइड पे मैं कर रही हूँ ना, अगर दूसरी साइड पे नहीं कर करूँगी ना तो आप ये देखें इस मसाज को जैसे ही मैं ख़त्म करूँगी तो दूसरी साइड जो है ना वो हमारी वो टाइट नहीं लगेगी और ये वाली साइड जो है वो हमारी टाइट लगेगी। और मसाज से मॉडल को इतना सुकून मिल रहा था कि उन्हें नींद आ रही थी। तो मसाज जो है वो आपने हार्ड हैंड के साथ करना है। हार्ड हैंड से मुराद जितना मॉडल बर्दाश्त कर सके, और उसके बाद आपने यानी आपने अच्छे तरीके से लिफ्टिंग करनी है, लेकिन आपने स्क्रबिंग और आपने क्लींजिंग जो है वो सॉफ्ट हैंड के साथ करनी है और मसाज ऐसे करना है कि मॉडल फील करे कि उनकी स्किन टाइट हो रही है। अब जी इस Facial किट का सबसे लास्ट और बहुत ही मैजिकल स्टेप है जो कि है इनका उबटन गोल्ड मास्क। ये जो मास्क है ना, इसने आपकी स्किन को टाइट भी करना है, आपकी स्किन को ब्राइट भी करना है और आपको ग्लो भी मिलेगा। आप देखें कि 15 मिनट के लिए लगाया है, पानी में बना के लगाया है। आप चाहें तो आप इसको रोज़ वाटर में भी बना के लगा सकते हैं। फाइनल रिजल्ट्स आप लोगों के सामने हैं। रमज़ान स्पेशल डिस्काउंट लेना मत भूलिएगा, नंबर मैंने मेंशन कर दिया हुआ है। अब बिफोर भी आपने मॉडल की स्किन का देखा था, आफ्टर आपके सामने Small Bumps बिल्कुल नहीं नजर आ रहे, Dark Patches बिल्कुल कंट्रोल हो गए हैं और Open Pores भी काफ़ी हद तक श्रिंक हो गए हैं। उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल रही होगी। अगर रही है तो वीडियो को लाइक कर दें। मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।